नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में बिना किसी एडवर्टीजमेंट के पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। studyforcivilservices का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
आगे बढ़ते हुए हम लोग उत्तर प्रदेश के राजस्व विभाग के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देखेंगे। राजस्व परिषद होता है, राजस्व सचिव के अंतर्गत चकबंदी आयुक्त का विभाग होता है, फिर राहत आयुक्त, फिर निदेशक भूमि अध्याप्ति और प्रमुख गजेटियर यानी कि प्रमुख संपादक। राजस्व परिषद की स्थापना 1831 में हुई थी। इसके दो मुख्यालय हैं, प्रशासनिक है, एक न्यायिक है। ठीक है, न्यायिक कौन सा है? न्यायिक आपका प्रयागराज में है, प्रशासनिक आपका लखनऊ में है। 1932 में परिषद को नायब तहसीलदार, तहसीलदारों की नियुक्ति तथा स्थानांतरण एवं जिला अधिकारी, मंडलायुक्त के कार्य नियंत्रक का अधिकार प्रदान किया गया था परिषद को 1932 में। ठीक है, उसके बाद राजस्व परिषद में एक अध्यक्ष, दो प्रशासनिक सदस्य और सात न्यायिक सदस्य होते हैं। संरचना कुछ कुछ इस प्रकार की है। दो हेडक्वार्टर हमने आपको बताया कि एक न्यायिक है, एक प्रशासनिक है। मंडलायुक्त, अपर मंडलायुक्त, जिलाधिकारी, अपर जिला अधिकारी, उप जिलाधिकारी, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, ये आपकी हायरार्की हो गई। और फिर राजस्व निरीक्षक होता है, फिर उसके नीचे लेखपाल काम करते हैं। ठीक है, राजस्व परिषद के बारे में देखेंगे तो ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में इसकी स्थापना हो गई थी 1831 में। यूपी में मालगुजारी संबंधित न्यायिक कार्यों की बड़ी संख्या राजस्व परिषद के पास होती है और राजस्व परिषद राज्य प्रशासन का महत्वपूर्ण भाग होता है। इसका शीर्ष न्यायालय राजस्व न्यायालय होता है। राजस्व परिषद के सदस्यों की नियुक्ति राज्य सरकार करती है। राजस्व परिषद के सदस्य कमिश्नरों से में से ही नियुक्त होते हैं। ठीक है, और राजस्व परिषद का मुख्यालय इलाहाबाद में है। सैंतालीस अड़तालीस में राजस्व परिषद के प्रशासनिक और न्यायिक कार्यों को अलग किया था और दो हेडक्वार्टर बना दिए गए थे, प्रशासनिक शाखा लखनऊ और न्यायिक शाखा इलाहाबाद या प्रयागराज में। ठीक है, और एक अध्यक्ष, दो प्रशासनिक अधिकारी, सात न्यायिक सदस्य। कार्य क्या होते हैं? भू अभिलेखों का रखरखाव, मालगुजारी, अन्य देय की वसूली, भूमि अर्जन, ये सब। न्यायिक कार्य क्या होते हैं? अपीलीय निगरानी, पुनर्विलोकन, ये सब। राजस्व परिषद के प्रशासनिक सदस्य प्रशासनिक एवं न्यायिक कार्यों का संपादन करते हैं, जबकि न्यायिक सदस्य कई राजस्व विवादों का निस्तारण करते हैं। राजस्व परिषद प्रशासनिक कार्यालय में चौदह प्रकोष्ठ, उन्नीस अनुभाग है। राजस्व परिषद इलाहाबाद कार्यालय में दो अनुभाग है। पहला अनुभाग क्या काम करता है? राजस्व ग्रामों का सृजन और अन्य संपत्तियों से जुड़े कार्य। जमींदारी का उन्मूलन राजस्व अनुभाग एक का कार्य है। भूमि व्यवस्था लागू करना भी राजस्व अनुभाग एक का कार्य है। राजस्व अनुभाग दो क्या करता है? अन्य संपत्तियों से जुड़ा कार्य संभालता है। वृक्षारोपण कार्य राजस्व अनुभाग दो के अंतर्गत आता है। ऊसर, बंजर, निष्प्रयोज्य भूमि के आवंटन और तत्संबंधी कार्य की जिम्मेदारी अनुभाग दो की है। ग्राम सभा में बाजार, मेला, तालाब, पोखर, जल प्रणाली आदि से प्राप्त आय संबंधी कार्य भी राजस्व अनुभाग दो का है और ग्राम सभा में आवंटित भूमि में कब्जा दिलाने संबंधी शिकायतों का निदान भी राजस्व अनुभाग दो करता है। ठीक है, राजस्व अनुभाग तीन सभी चौदह अनुभागों के अधिष्ठान से संबंधित है कार्य करता है। राजस्व अनुभाग चार भू अभिलेखों के सुदृढ़ीकरण, आधुनिकीकरण, कंप्यूटरीकरण का कार्य करता है। फिर जिला मंडल और तहसील से जुड़े कार्य किए जाते हैं। लेखपाल प्रशिक्षण विद्यालयों की स्थापना विषयक कार्य राजस्व अनुभाग चार की देन है। वित्त आयोग को सूचना उपलब्ध कराए जाने का कार्य कौन करता है? राजस्व अनुभाग चार। राजस्व अनुभाग पाँच में नए मंडल, जनपद, तहसील आदि के सृजन संबंधी कार्य होता है और जो है तहसील भवनों के निर्माण हेतु भूमि का अर्जन राजस्व अनुभाग पाँच करता है। विभिन्न विभागों को राजस्व विभागों की भूमि उपलब्ध कराने का कार्य करता है। अनाधिकृत कब्जे हटाने का कार्य करता है, ठीक है। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा, भारत नेपाल सीमा विवाद की देखरेख का कार्य करता है। अंतर प्रांतीय सीमा विवादों का कार्य करता है। सीमा विवादों का निपटारा करता है कुल मिलाकर। अंतर जिला तहसील ग्रामों से संबंधित विवाद की देखरेख करना, ठीक है। सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित नक्शों की देखरेख करना और उसी हिसाब से सीमांकन करना। वित्त आयोग से जुड़े कार्य राजस्व अनुभाग पाँच के हैं। राजस्व अनुभाग छः जो है नए पदों का सृजन करता है। राजस्व परिषद के सदस्यों में कार्यों का बंटवारा करने का काम करता है और अभ्यर्पण, छूट एवं मालिकाना से जुड़ा हुआ कार्य इससे संबंधित है। मजूल भूमि या नजूल भूमि, एक्चुअली नजूल भूमि हो गया, नजूल भूमि संबंधी कार्य जुड़े होते हैं राजस्व अनुभाग छः से। नजूल भूमि का मतलब है जिसका मालिकाना हक जो है न राजस्व ग्राम के पास होता है ना ही सरकार के पास होता है। तो यहाँ पर जो लोग रह रहे होते हैं उनको मालिकाना हक नहीं मिला करता है, ठीक है। रेलवे की अतिरिक्त भूमि का बंदोबस्त राजस्व अनुभाग छः करता है। विस्थापित विस्थापितों की सहायता और पुनर्वास का कार्य करता है राजस्व अनुभाग छः। राजस्व अनुभाग सात क्या करता है? भू राजस्व, नहर दे, तकादी दे, अन्य दे, सरकारी दे की वसूली करता है और बकाया वसूल करने के हेतु चल संपत्ति का विक्रय भी राजस्व अनुभाग सात करता है। राजस्व अनुभाग आठ जो है चकबंदी से जुड़ा हुआ है, ये जरूरी ध्यान रखिएगा। राजस्व अनुभाग नौ जो है तहसीलदार, नायब तहसीलदार, कानूनगो, राजस्व निरीक्षक, लेखपाल आदि के कार्य और सेवा की नियमावली और संशोधन संबंधित कार्य करता है। कृषि गणना, खेतों की हदबंदी, दाखिल खारिज से जुड़ा कार्य, बंटवारा, ये सब है। और राजस्व अनुभाग नौ से संबंधित दस में क्या होता है? दस में प्राकृतिक आपदा से प्रभावित व्यक्ति की सहायता करना, प्रार्थना पत्र एवं शिकायत पत्र दर्ज करना, फिर दैवीय आपदाओं से प्रभावित व्यक्तियों की सहायता हेतु जिलाधिकारी को धन आवंटित करना और जिला बाढ़ नियंत्रण और आपदा राहत सहायता कार्य करना, प्राकृतिक आपदा के कारण मालगुजारी लगाना और अन्य सरकारी देयों की माफी एवं स्थगन का कार्य करना, सरकारी खर्चों की मितव्ययिता का कार्य करना, बाढ़ की वार्षिक समीक्षा करना, दैनिक बाढ़ और क्षति की सूचना उपलब्ध कराना, मौसम और कृषि की दशा से संबंधित पाक्षिक अर्ध शासकीय रिपोर्ट का संकलन प्रकाशन, भुखमरी की सूचना देना और संबंधित जांच करना, कृषि विपदाओं से जुड़ी जानकारियां इकट्ठा करना, शीतलहर और पाले संबंधित निगरानी रखना, फसल और मौसम सूचना की देखरेख करना, सूखा के कारण हुई क्षति की सूचना उपलब्ध कराना। अनुभाग बारह में क्या होता है? अधिकतम जोत आरोपण अधिनियम का कार्यान्वयन एवं अतिरिक्त भूमि अतिरिक्त घोषित भूमि का बंदोबस्त करना, बीस सूत्री कार्यक्रम का समन्वय करना। जब भी चलता था तब ये करता था, अब तो बीस सूत्री कार्यक्रम कोई संचालन में नहीं है। न्यायिक विवादों का समन्वय करना, वार्षिक कार्य योजना का समन्वय करना, उद्योग बंधु एवं उद्योगों की उच्च स्तरीय समिति संबंधी कार्य करना। अनुभाग तेरह में अध्याप्ति अधिनियम से संबंधित कार्य हैं। इस अनुभाग में चौदह में डिफेंस ऑफ़ इंडिया एक्ट ये वाले जो हैं इसका संचालन होता है। सर्वेक्षण और अभिलेख संबंधी कार्य, भू राजस्व बंदोबस्त का कार्य, भूदान और ग्रामदान संबंधी कार्य ये करता था। मैप एवं डिजिटल मैप एवं रिकॉर्ड मैनुअल का पुनरीक्षण, नामांतरण, दाखिल खारिज की रिपोर्ट नायब तहसीलदार के न्यायालय में समक्ष प्रस्तुत करना ये अनुभाग चौदह का काम है। जिला स्तर पर शांति व्यवस्था बनाए रखना कार्य जिलाधिकारी का होता है। उप जिलाधिकारी जिलाधिकारी के प्रतिनिधि के रूप में काम करते हैं। सार्वजनिक भूमि के अतिक्रमण हटवा सार्वजनिक भूमि से अतिक्रमण हटवाने कार्य राजस्व विभाग का होता है। राजा टोडरमल भू लेख प्रशिक्षण एवं सर्वेक्षण संस्थान हरदोई, उत्तर प्रदेश में सार्वजनिक भूमि पर अतिक्रमण कब्जे की बेदखली का अधिकार तहसीलदार को होता है, ठीक है। राजस्व प्राधिकारी उनके अधिकार क्षेत्र। उत्तर प्रदेश में भू राजस्व प्रशासन दो प्राधिकारियों के हाथ में होता है। ये जो है एक राजस्व न्यायालय और एक राजस्व अधिकारी है। भू राजस्व की धारा चार आठ के अनुसार राजस्व न्यायालय के अंतर्गत निम्न प्राधिकारी आते हैं। राजस्व परिषद कमिश्नर, अतिरिक्त कमिश्नर, कलेक्टर, अतिरिक्त कलेक्टर, सहायक कलेक्टर, बंदोबस्त अधिकारी, सहायक बंदोबस्त अधिकारी, अभिलेख अधिकारी और सहायक अभिलेख अधिकारी, फिर तहसीलदार। राजस्व अधिकारी वह होता है जो भू राजस्व अधिनियम के अंतर्गत माल मालगुजारी का कार्य करने हेतु अभिलेख तैयार करता है। राजस्व अधिकारियों में राजस्व परिषद अधिकारियों के अतिरिक्त सुपरवाइजर, कानूनगो और लेखपाल आते हैं। जिला स्तर पर राजस्व प्रशासन जिला कलेक्टर के हाथ में होता है। जिला कलेक्टर या तो यूपीएससी या स्टेट पीसीएस के अधिकारी होते हैं। फिर जिलों को प्रायः उपमंडलों में विभाजित किया जाता है, जिसके अधिकारी एसडीएम होते हैं। और तहसीलदार अरबी भाषा का शब्द है जो मुगल काल से प्रयुक्त होता हुआ आ रहा है। अरबी भाषा में तहसील का शब्द होता है, तहसील शब्द का अर्थ होता है राजस्व सृजन। और जिला स्तर पर कैसे व्यवस्था होती है? जिला स्तर पर जिलाधिकारी, अनुभाग स्तर पर एसडीओ या एसडीएम, और तहसील तालुका में तहसीलदार, और राजस्व वृत्त में राजस्व निरीक्षक और पटवारी हल्का में लेखपाल। राजस्व न्यायालय कितने हैं इस समय उत्तर प्रदेश में? तो ये संख्या जो अपडेट हुई है थोड़ा सा यहाँ पर आप लोग अपडेट करिएगा सभी लोग। सत्ताईस सौ सात हैं प्रेजेंट में राजस्व न्यायालय उत्तर प्रदेश में। राजस्व न्यायालय सबसे ऊपर होता है हायरार्की में, सब, मतलब राजस्व न्यायालय में सबसे ऊपर राजस्व परिषद का न्यायालय होता है और सबसे नीचे नायब तहसीलदार का न्यायालय होता है, ठीक है। राजस्व न्यायालयों के अधीन मुख्य विषय होते हैं सबसे पहला दाखिल खारिज यानी कि नामांतरण। जब रिकॉर्ड ऑफ राइट बदलना होता है उसको नामांतरण बोलते हैं। जमीन पर मालिकाना हक की घोषणा संबंधी मुकदमे से जो है निपटना होता है। ग्राम सभा की भूमि को सुरक्षित करने एवं वैध कब्जादारों को अवैध कब्जादारों को बेदखल करने का काम, मेड़बंदी और भूमि की पैमाइश, बंटवारा संबंधी विवाद देखना राजस्व न्यायालयों का काम है और भूमि की नीलामी संबंधी मामला भी राजस्व न्यायालयों के अधीन आता है। चकबंदी विभाग के बारे में बात कर लेते हैं। राजस्व विभाग का दूसरा मुख्य विभाग चकबंदी विभाग है। इसका कार्य खातेदारों की बिक्री जोत भूमि को एकत्रित करना होता है। आवंटित चकों के साथ साथ नाली एवं मार्ग की व्यवस्था देखना भी चकबंदी विभाग का काम होता है। प्रमुख कौन होता है? चकबंदी आयुक्त। उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना का शुभारंभ जो है उन्नीस सौ चौवन में मुजफ्फरनगर के कैराना और सुल्तानपुर के मुसाफिरखाना से हुआ था। अट्ठावन तक पूरे देश में चकबंदी लागू हो चुकी थी। जनपद स्तर पर चकबंदी का सर्वोच्च अधिकारी उप जिला संचालक और संयुक्त चकबंदी संचालक सहायक होता है और चकबंदी लेखपाल चकबंदी आयुक्त के अधीन काम करता है। उत्तर प्रदेश आपदा प्रबंधन विभाग के बारे में बात कर लें तो ये जो है राजस्व विभाग के अधीन काम करता है। आपदा प्रबंधन विभाग मुख्य जो प्रमुख होता है वो राहत आयुक्त होता है। दैवीय आपदाओं के संबंध में आर्थिक सहायता प्रदान करना और आर्थिक और आपदा प्रबंधन की योजना तैयार करना इसी काम होता है आपदा प्रबंधन विभाग का। राहत आयुक्त के अधीन मंडलायुक्त, जिलाधिकारी और उप जिलाधिकारी काम करते हैं। उत्तर प्रदेश में मुख्यतः चार प्राकृतिक आपदाएँ आती हैं, बाढ़, सूखा, आगजनी, भूकंप। जिन नदियों से बाढ़ आती है वो गंगा, यमुना, रामगंगा, गोमती, शारदा, घाघरा, राप्ती और गंडक है। जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण जिलाधिकारी की अध्यक्षता में काम करता है, ठीक है। गजेटियर्स विभाग जो है जवाहर भवन लखनऊ में है और इसका कार्य जिले के गजेटियर तैयार करना होता है। गजेटियर्स विभाग की स्थापना उन्नीस सौ पिछहत्तर में हुई थी। राजस्व प्रशासन एवं कार्य, उत्तर प्रदेश ज्योत चकबंदी अधिनियम जो है उन्नीस सौ तिरपन में इसका गठन हुआ था, लागू हालांकि उन्नीस सौ चौवन से हुआ था, ध्यान रखिएगा। चकबंदी संचालक का तात्पर्य ऐसे व्यक्ति से जिसे राज्य सरकार राज्य सरकार अधिनियम में बने नियमों के अधीन कर्तव्य का पालन करने हेतु नियुक्त करे। प्रत्येक जिले में कितने लेखपाल होंगे राज्य सरकार निर्धारित करती है। उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम 1901 की धारा 23 में लेखपाल पद का प्रावधान किया गया है, ठीक है। खेवट जो है ये जमींदार का रजिस्टर होता था, अब ये नहीं प्रचलन में है। उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन और भूमि सुधार अधिनियम लागू होने के पूर्व प्रत्येक गांव में दो अभिलेख, दो अधिकार अभिलेख होते थे, खेवट उनमें से एक होता था। खतौनी वर्तमान समय भी मान्य है क्योंकि खतौनी बताती है कि जोतदार किस हैसियत से भूमि को धारण कर रहा है, जबकि खेवट जमींदार और जमींदारी से जुड़ा रजिस्टर होता था, जबकि जमींदारी अब अस्तित्व में नहीं है तो खेवट बंद कर दिया गया है। महत्वपूर्ण शब्दावली में देखेंगे, भूमि मतलब कोई भी जमीन जो किसी कब्जे में है, कृषि, बागवानी, पशुपालन संबंधी कार्य उसमें हो रहा है तो वो भूमि है। आवासीय भूमि भी होती है जहाँ पर मकान बने होते हैं। बागवानी का आशय उस भूखंड से है जिसमें वृक्षारोपण किया गया है और उस भूमि का प्रयोग किसी अन्य कार्य हेतु ना हो। दाखिल खारिज का अर्थ होता है खतौनी में जोतदार के नाम का परिवर्तन। कृषि वर्ष एक जुलाई से तीस जून को कृषि वर्ष बोलते हैं, कृषि वर्ष को फसली वर्ष भी बोलते हैं, ठीक है। भूस्वामी की मृत्यु होने पर उत्तराधिकारी का नाम दाखिल करने की एक प्रक्रिया कैसी होती है? विवाद रहित होने की दिशा दशा में भूस्वामी की मृत्यु हो जाए तो उसका वारिस उसकी मृत्यु संबंधी सूचना क्षेत्र पटवारी को देगा और पटवारी सभी सत्यता की जांच करके जो निर्धारित प्रपत्र कानूनगो को देगा और उसके आदेश पर मृतक का नाम काटकर वारिस का डाल दिया जाता है। लेकिन अगर कोई विवाद होता है तो कानूनगो ये जानकारी फिर तहसीलदार को देंगे, तहसीलदार मामला सुनने के पश्चात जांच करते हैं और समस्या का समाधान करके उचित वारिस का नाम दर्ज करते हैं। यदि कोई पक्ष इसमें संतुष्ट ना हो तो अपील जो है असिस्टेंट कलेक्टर के न्यायालय में कर सकता है। खेती जमीन से जुड़े पट्टे को प्राप्त कैसे किया जाता है? अगर पट्टे पर दे सकती है सरकार किसी व्यक्ति को, आ, किसी भी व्यक्ति को भूमि किसी प्रयोजन हेतु पट्टे पर दे सकती है सरकार, लेकिन पट्टे पर दी जाने वाली भूमि का योग बारह हेक्टेयर बारह एकड़ से अधिक नहीं होना चाहिए। उत्तर प्रदेश की औद्योगिक नीति में अगर हम देखें तो इसमें मध्यम श्रेणी का राज्य इसको माना गया है, ठीक है। खनिजों का अभाव है क्योंकि यहाँ पर, और खनिज आधारित विकास नहीं हो सका है कोई ज़्यादा। कृषि आधारित उद्योगों का पूर्णतः विकास हुआ है उत्तर प्रदेश में। हथकरघा उद्योग जो है सबसे बड़ा उद्योग है, इसमें ऊनी, सूती वस्त्र, चीनी, शराब, जूता, कागज़, कृषि कार्य से जुड़े उद्योग भी उत्तर प्रदेश के प्रमुख उद्योग हैं, ठीक है। इसके बाद उत्तर प्रदेश के औद्योगिक नगरों में जो है कानपुर अग्रणी होता है, ठीक है। इसको आर्थिक राजधानी भी लोकल में बोला जाता है। आगरा, अलीगढ़, मेरठ, गाजियाबाद, गोरखपुर, लखनऊ, मोदी नगर, वाराणसी अन्य औद्योगिक नगर हैं। हथकरघा उद्योग के बारे में बात करते हैं तो राम सहाय की रिकमेंडेशंस पर 16 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को हथकरघा उद्योग शुरू किया गया था। हथकरघा एवं वस्त्रोद्योग निदेशालय का गठन हुआ था 16 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। 2 दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को उत्तर प्रदेश वस्त्र निगम की स्थापना की गई थी। इस कंपनी का नाम बदल करके पब्लिक लिमिटेड कंपनी कर दिया गया था। ये कानपुर में स्थित थी पहले, उत्तर प्रदेश वस्त्र निगम, ठीक है, कानपुर में हुआ करती थी। उत्तर प्रदेश वस्त्र निगम के अधीन सूती वस्त्रों की कुल पाँच मिलें थी, झांसी, संडीला, मेरठ, काशीपुर, जसपुर। प्रदेश विभाजन जब होता है, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश अलग अलग होते हैं, तो काशीपुर जसपुर उत्तराखंड में चली गई थी और घाटे के कारण शेष तीन बंद हो गई थी। उत्तर प्रदेश उन्नीस सौ चौहत्तर में उत्तर प्रदेश वस्त्र निगम के सहयोग से दो कताई संस्थानों की स्थापना करता है, जैसे उत्तर प्रदेश राज्य यार्न कंपनी लिमिटेड और उत्तर प्रदेश राज्य कताई कंपनी लिमिटेड। 2000 में इन दोनों को बंद कर दिया गया था। हथकरघा संरक्षण अधिनियम आया था। हथकरघा पर बनने वाले वस्त्र शक्ति चालित करघों पर ना बने, इसके लिए सरकार ने बाकायदा कानून बनाया था कि रेशमी साड़ी, रेशमी धोती, तौलिया, गमछा, दरी, लुंगी, कारपेट, ये सभी ग्यारह उत्पाद जो है हर हाल में हाथ मतलब हथकरघे से बने, हैंडलूम से बने, पावर लूम से ना बने। चीनी उद्योग महत्वपूर्ण नकदी नकदी फसल है उत्तर प्रदेश की। केंद्रीय आम अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। गन्ने का प्रयोग प्राय चीनी, गुड़ आदि उद्योग में होता है। गन्ना प्राय भारतीय मूल की फसल है। अच्छी पैदावार देखते हुए 1903 में प्रतापपुर देवरिया में प्रथम चीनी मिल स्थापित हुई थी, ये बहुत ज़रूरी है। गन्ना विभाग का गठन होता है 1935 में। गन्ना विकास परिषद का गठन होता है आपका 1948 में, अड़तालीस उनचास में। उत्तर प्रदेश गन्ना किसान संस्थान की स्थापना 1975 लखनऊ में हुई थी। इसका प्रेजेंट नेम जो है ये है लाल बहादुर शास्त्री गन्ना किसान संस्थान। पाँच प्रशिक्षण केंद्र हैं, वो मुजफ्फरनगर, गोरखपुर, वाराणसी, शाहजहाँपुर और गोंडा में है। और गन्ना शोध परिषद का गठन हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में। और नौ गन्ना शोध केंद्र और बीज संवर्धन प्रक्षेत्र की स्थापना यहाँ पर की गई है, मुजफ्फरनगर, गोरखपुर, खीरी, कुशीनगर, बलरामपुर, गाजीपुर, सुल्तानपुर। वर्तमान में राज्य में नौ गन्ना परिक्षेत्र हैं, ठीक है। तो ये नाइन शुगर केन जोन्स कौन कौन से हैं आपके? मेरठ, सहारनपुर, मुरादाबाद, बरेली, लखनऊ, फैजाबाद, देवीपाटन, गोरखपुर और देवरिया। तीन जो है चीनी परिक्षेत्र है, मेरठ, बरेली, लखनऊ। अभी कुछ अधिनियम वगैरह टेबल फॉर्म में लिखे हैं, हम ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। चीनी संबंधी, जैसे चीनी संबंधी सहकारी चीनी मिल संघ उन्नीस सौ तिरसठ में, सहकारी गन्ना समिति संघ उन्नीस सौ उनचास में, चीनी निगम लिमिटेड उन्नीस सौ इकहत्तर में और उत्तर प्रदेश गन्ना विकास संस्थान उन्नीस सौ पचहत्तर लखनऊ में। देन उसके बाद उत्तर प्रदेश गन्ना शोध परिषद उन्नीस सौ छिहत्तर से सत्तर में उत्तर प्रदेश चीनी उद्योग प्रोत्साहन नीति आई थी दो हज़ार चार।
अब ये यूपी जीके का पार्ट है, लेकिन फिर भी इसको देख लेते हैं। इसमें वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अलावा जो उद्योग ध्यान रखे जा सकते हैं, जैसे गंधक का तेजाब गाजियाबाद कानपुर में, बायोसल्फाइड जो है कानपुर में, सोडा ऐश वाराणसी में, अमोनियम क्लोराइड वाराणसी में बनता है, कृत्रिम रबर के लिए बरेली है, खाद्य उद्योग जो है गोरखपुर कानपुर में, चुर्क और डल्ला में आपका सीमेंट उद्योग, साबुन उद्योग कानपुर आगरा गाजियाबाद में, चमड़ा उद्योग कानपुर आगरा मेरठ बरेली में, कृषि यंत्र जो है आगरा अलीगढ़ मेरठ कानपुर लखनऊ में बनते हैं, साइकिल उद्योग कानपुर आगरा वाराणसी रामपुर लखनऊ में, जूट उद्योग कानपुर में होता था, शाहजनवा गोरखपुर में होता था, टीन के कनस्तर बनते थे आगरा इटावा मैनपुरी में, टॉर्च उद्योग लखनऊ में, चीनी मिट्टी उद्योग खुर्जा बुलंदशहर में, मिर्जापुर सोनभद्र, पाइप उद्योग इलाहाबाद गाजियाबाद लखनऊ कानपुर, पीतल की मूर्तियाँ मथुरा और मुरादाबाद, चाकू उद्योग रामपुर, लोहे के माट और सहारनपुर में, लकड़ी के खिलौने वाराणसी लखनऊ, लकड़ी पर नक्काशी सहारनपुर और नगीना में, खेल का सामान मेरठ, बेत एवं छड़ी बरेली से, कत्था उद्योग बरेली, मिट्टी के खिलौने आगरा, चूड़ी उद्योग फिरोजाबाद, वाद्य यंत्र हो गया मेरठ, कानपुर लखनऊ, कांच की कांच का चादर बरजोई नैनी और नल के पाइप इलाहाबाद गाजियाबाद लखनऊ और कानपुर, बिस्कुट उद्योग मोदीनगर और आगरा आगरा अलीगढ़ में। औद्योगिक प्रतिष्ठान जो उत्तर प्रदेश में, जैसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड आपका लखनऊ और कानपुर में, हिंडाल्को रेणुकूट सोनभद्र में, भारत पंप एंड कंप्रेसर्स नैनी में, और राष्ट्रीय ताप बिजली निगम सिंगरौली में, तेल शोधन कारखाना मथुरा में, डीजल लोकोमोटिव्स वर्क आपका मंडुआ डी वाराणसी में, और मॉडर्न बेकरी कानपुर में थी, आयुध उपस्कर कारखाना हजरतपुर फिरोजाबाद में, भारतीय चमड़ा रंगाई एवं जूता संस्थान कानपुर में, और ट्रांसफार्मर फैक्ट्री झांसी में, त्रिवेणी स्ट्रक्चरल नैनी। कृषि मंत्रालय के अंतर्गत 2007-2008 में राष्ट्रीय कृषि विकास योजना आई थी और इसमें धान एवं गेहूं के क्लस्टर प्रदर्शनी तैयार करने एवं जल प्रबंधन कार्यों को बढ़ाने का उद्देश्य रखा गया था। और इसमें फसल विकास कार्यक्रम, फसल विकास कार्यक्रम, जल चैनल निर्माण और ऊर्जा आदि गतिविधि इसमें शामिल की गई थी। फार्मों में बीज भंडारण, पैकिंग आदि पर बल दिया गया था। इस योजना के तहत धान के फसलों की पैदावार में वृद्धि हुई। इसमें फिर आगे कुछ मिशन है, जैसे राष्ट्रीय केसर मिशन, केसर राष्ट्रीय मिशन 2010-2011 में, और एक ये हम लोग कह सकते हैं राष्ट्रीय कृषि विकास ये योजना जो आई थी उसी का एक सब प्लान मान सकते हैं इसको। और जे एंड के में केसर उत्पादन बढ़ाने पर बल दिया गया था, ठीक है। पोषक अनाज योजना 2012-13 में शुरू की गई थी। इसका उद्देश्य ज्वार, बा, बाजरा, रागी आदि के उत्पादन का प्रोत्साहन करना था। 1000 ब्लॉक के ढाई पच्चीस हज़ार गाँवों में को कवर किया गया था। इसमें ताड़ के तेल को प्रोत्साहन उन्नीस दो हज़ार ग्यारह दो हज़ार बारह में शुरू हुआ था। ये सब स्कीम्स के ईयर ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है, ये मैचिंग में आ सकता है।
इसमें छः साठ हज़ार हेक्टेयर ताड़ के पौधों का वृक्षारोपण किया गया था। पूरक प्रोटीन, फिर पूरक प्रोटीन के राष्ट्रीय मिशन ये भी 2011-2012 में आया था। पशुधन प्रोत्साहन यानी लाइफ स्टॉक को प्रमोट करना इसका उद्देश्य था। सुअर पालन, बकरी पालन, चुनिंदा क्षेत्रों में मत्स्य पालन पर बल दिया गया था। न्यूट्री फार्म ये भी इसी दौरान आई थी, एग्जैक्ट वर्ष नहीं मिल रहा है, लेकिन इसके अंतर्गत लौह युक्त बाजरा, प्रोटीन समृद्ध मक्का उत्पन्न करने का उद्देश्य रखा गया था और नई किस्मों के विकास हेतु इस योजना को शुरू किया गया था। ये भी राष्ट्रीय कृषि विकास योजना की एक सब स्कीम है, ठीक है। फिर राष्ट्रीय बागवानी मिशन 8 जुलाई 2004 को आया था। ये केंद्र सरकार की योजना है, इसमें वित्त जो है ज़्यादा केंद्र सरकार का होता है, ठीक है, पिचासी परसेंट केंद्र सरकार का, पंद्रह परसेंट राज्य सरकार का। ये बागवानी कृषि यानी हॉर्टिकल्चर से जुड़ी स्कीम है। राष्ट्रीय बांस मिशन 2006-2007 में आया था 27 राज्यों में। इसका उद्देश्य बांस क्षेत्र को विकसित करना था और नर्सरी, टिश्यू कल्चर आदि की गुणवत्ता आदि में सुधार करना था। हस्तशिल्प उद्योगों को इससे लाभ हुआ था। किसान सम्मान निधि अभी आई है 24 फरवरी 2019 को मोदी जी ने इसको लॉन्च किया था और इसका उद्देश्य था लघु एवं सीमांत कृषकों को निवेश एवं अन्य सुविधाओं हेतु एक सुनिश्चित पूरक आय उपलब्ध कराना, ठीक है। गांव चलो प्रोजेक्ट की शुरुआत जो है इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने 2005 गुजरात से की थी। ये थोड़ा सा हम बता देते हैं आपको, बस इतना ध्यान रखना जरूरी है वन लाइनर फॉर्म में। काम के बदले अनाज योजना चौदह नवंबर 2004 को शुरू हुई थी। एक काम के बदले अनाज योजना उन्नीस सौ सत्तर अठहत्तर में आई थी, वो अलग है। ये पीएम मनमोहन सिंह के समय में आई थी 2004 में। इस कार्यक्रम को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने आंध्र प्रदेश में रंगारेड्डी जिले से शुरू किया था। इस कार्यक्रम से देश के उन डेढ़ सौ गरीबों को रोजगार और खाद्य सामग्री मिल पाई जो सूखे से प्रभावित थे। उन गरीबों को राहत मिली जिनके पास कोई कामकाज नहीं था। तो ये हुआ काम के बदले अनाज पार्ट टू। जल जीवन मिशन 15 अगस्त 2019 को आया था। सभी घरों में 2024 तक पाइप्ड वाटर सप्लाई इंश्योर करना लक्ष्य है, ठीक है। और कृषि उत्पादक कम होने का, कृषि उत्पादकता कम क्यों होती है, ठीक है। वैसे तो मेन कृषि का पार्ट है, लेकिन फिर भी देख लेते हैं इसको। कृषि भूमि पर संख्या से अधिक दबाव है, सामाजिक वातावरण और कृषि के प्रति उदासीनता है, प्राकृतिक संसाधनों में भूमि गुणवत्ता की कमी के कारण भी है, सड़क, बिजली, ऊर्जा, यातायात आदि की कमी का कारण है, बिखरी हुई भूमि होने का कारण है, चकबंदी अच्छे से नहीं हो पा रही है, कृषि सुविधाओं का अभाव है, तकनीकी कमियों का होना है, वर्षा आधारित कृषि होने के कारण है, कृषि उत्पादक उत्पादकता बढ़ाई कैसे जा सकती है, बीज, उर्वरक, कीटनाशक आदि को प्रथम वरीयता दी जा सकती है, प्रोत्साहन किया जा सकता है कि उच्च तकनीक हेतु कम ब्याज पर वित्त मिल सके, और जो एडवांस टेक्नोलॉजीज़ हैं जैसे कि ऑर्गेनिक फार्मिंग वगैरह, ये सब भी अपनाई जा सकती हैं। और सिंचाई पर बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। और जनसंख्या वृद्धि पर ध्यान देने की ज़रूरत है जिससे कृषि भूमि का अधिक बंटवारा ना हो। सांसद आदर्श ग्राम योजना के बारे में बात कर लेते हैं। और गाँव गाँवों के निर्माण और विकास हेतु बनाई गई थी। इसका मुख्य लक्ष्य ग्रामीण क्षेत्रों का विकास करना था। शुभारंभ पीएम मोदी जी ने जयप्रकाश नारायण के जन्म दिवस के अवसर पर 11 अक्टूबर 2014 को शुरू किया था सांसद आदर्श ग्राम योजना। सांसद आदर्श ग्राम योजना के अंतर्गत गांव और बुनियादी ढांचे ढांचे का विकास करने के लिए सभी राजनीतिक दलों के सांसदों को एक गाँव को गोद लेना होता था और वर्ष 2015 तक उसे आदर्श ग्राम बनाना था। ये शुरुआती लक्ष्य रखा गया था। इसको कई फेजेस में फिर आगे बढ़ाया गया। इसके अनुसार जब चौथा चरण था, इकतीस दिसंबर 2019 तक केवल दो सौ बावन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स ने एक एक ग्राम सभाओं को आदर्श ग्राम योजना के लिए चुना था, बाकी उन्हें नहीं चुना था। प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना, ठीक है, इसमें क्या था, इसमें 50% से अधिक अनुसूचित जाति आबादी संकेंद्रण वाले अनुसूचित जाति बाहुल गांवों को एकीकृत विकास के विकास हेतु इनमें कार्यान्वयन किया जा रहा था। प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना सांसद आदर्श ग्राम योजना से भिन्न ऐसे ही है कि प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना में उन ग्रामों को फोकस किया जा रहा है जहां पर अनुसूचित जाति की पॉपुलेशन ज़्यादा है, ठीक है। प्रारंभ में यह योजना राज्यों अर्थात असम, बिहार, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान एवं तमिलनाडु के 1000 गांवों में प्रायोगिक आधार पर आरंभ की गई थी। इस योजना को वर्ष 2014-2015 के दौरान संशोधित करते हुए 11 राज्यों में, जिनके नाम लिखे हुए हैं, इसके 1500 अनुसूचित जाति बाहुल्य गांवों में आगे बढ़ा दिया गया था, इसको एक्सटेंड कर दिया गया था। प्रधानमंत्री सांसद प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना की मुख्य बातें क्या है कि इसमें मार्च 2019 तक तीन आदर्श ग्राम विकसित करने का लक्ष्य निर्धारित किया था और फिर जिसमें से मतलब हर एक सांसद को तीन आदर्श मतलब तीन गांवों को गोद लेकर उनको आदर्श ग्राम बनाना था। इसमें से एक को आदर्श ग्राम विकसित करने का लक्ष्य 2016 में ही हासिल कर लिया जाना चाहिए था। इसके बाद ऐसे पांच आदर्श ग्राम प्रतिवर्ष एक का चयन हर सांसद को करना था और उसका विकास 2024 तक करते रहना था। जन भागीदारी पर विशेष बल दिया गया था। गांव का समग्र विकास करना इसका उद्देश्य था। सांसद सदस्य इस पर इस पहल का मार्गदर्शन और अगुवाई करेंगे, ये, ये तय किया गया था। इसके बाद ग्रामीण क्षेत्रों के लिए जो पूरा और रू अर्बन मिशन है, इसके बारे में देखना जरूरी है। भूतपूर्व राष्ट्रपति doctor A P J Abdul Kalam ने जनवरी वर्ष 2003 में ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधाओं का प्रावधान करने के लिए पूरा इनिशिएटिव शुरू करने का विजन दिखाया था, दर्शाया था, ठीक है, कि पी यू आर ए नाम से हमको शुरू करना पड़ेगा, जिसमें ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधाओं का प्रावधान किया जाए, ठीक। दसवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान बासमत, भारधाना, गोहपुर, असम, कुजंगा, मोतीपुर, रायदुर्ग, शाहपुरा में सात प्रायोगिक प्रायोगिक योजनाएं शुरू की गई थी पूरा के तहत, लेकिन सभी असफल हुई थी, ठीक है। फिर श्यामा प्रसाद मुखर्जी रू अर्बन मिशन आता है। ध्यान रखिएगा, जैसे रू अर्बन है, इसमें रू का मतलब रूरल है और अर्बन का मतलब अर्बन तो है ही। 2014 के बजट भाषण में प्रधानमंत्री रू अर्बन मिशन शुरू करने की घोषणा की गई थी और जिला ग्रामीण विकास एजेंसी प्रशासन ये एक अप्रैल 1999 को शुरू हुआ था, इससे पहले, ठीक है। इस प्राथमिक उद्देश्य जिला ग्रामीण विकास एजेंसियों को पेशेवर बनाना था ताकि ग्रामीण विकास मंत्रालय के गरीबी उपशमन कार्यक्रमों के कार्यान्वयन को प्रभावी ढंग से आगे बढ़ा सकें। इसके बाद राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान और पंचायती राज संस्थान, ये दो संस्थान देख लेते हैं। ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधीन राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान एवं पंचायती राज संस्थान एक स्वायत्त संगठन है जो कि ग्रामीण विकास और पंचायती राज के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करता है। इसका काम है प्रशिक्षण, अनुसंधान और परामर्श, ठीक है। कोई ज़मीनी स्तर पर इसका कोई काम नहीं है, इसका कार्य है अनुसंधान करना, प्रशिक्षण देना जो पंचायती राज विकास और ग्रामीण विकास से जुड़े लोग हैं उनको, और इसमें के भारत सरकार का पूर्णतः वित्त पोषण इसको मिला हुआ है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में ही हो गई थी राष्ट्रीय सामुदायिक विकास संस्थान के रूप में। फिर आ, मसूरी में था ये और संस्थान फिर इसका कैंपस हैदराबाद चला गया था उन्नीस सौ पैंसठ में। उन्नीस सौ अठहत्तर में राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान के नाम से पुनः नामकरण इसका किया गया था। वर्ष दो हज़ार तेरह में इसका नाम राष्ट्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज संस्थान कर दिया गया था, ठीक है। राष्ट्रीय ग्रामीण सड़क विकास एजेंसी, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को तकनीकी सहायता प्रदान करने के लिए सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम अठारह सौ साठ के अंतर्गत इस सोसाइटी के रूप में इसकी स्थापना हुई थी, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास एजेंसी की। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास फेलो स्कीम जो है एक लोक कार्यक्रम है, ग्रामीण प्रौद्योगिकी विकास परिषद यानी कपाट द्वारा चलाई जाती है, जिसमें सात अप्रैल 2001 को शुरू किया गया था। इसमें एक इंटीग्रेटेड एक्शन प्लान होता है, जिलों को दुर्गम और चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में कार्य करने के लिए होनहार युवा व्यवसायिक, व्यवसायिकों के क्षमता निर्माण करने का अवसर प्रदान किया जाता है। ये है आपका प्रधानमंत्री ग्रामीण विकास फेलो योजना। भारत ग्रामीण आजीविका फाउंडेशन ये एक ऑटोनोमस रजिस्टर्ड सोसाइटी के रूप में काम करती है और आ, कुल मिलाकर इसका गठन किया गया था 10 दिसंबर 2013 को सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंतर्गत। फिर ये कुछ योजनाएं तो हम आपको बता ही चुके हैं, जैसे Shri Niketan scheme L L M Hurst के सहयोग से 1920 में रविन्द्रनाथ ने शुरू की थी। आठ ग्रामों में शुरू की गई थी, पंद्रह तक इसको बढ़ाया गया था, लेकिन जब रविन्द्रनाथ नहीं रहे तो ये बंद हो गई थी। वर्धा नामक ग्राम से अपना आश्रम बनाकर सेवक राम नामक कल्याणकारी योजना महात्मा गांधी ने शुरू की थी, ठीक है। और गांधी जी ने ग्रामोद्योग, भारतीय ग्रामोद्योग संघ, हिंदुस्तानी तालीम संघ और ऑल इंडिया स्पाइनर्स एसोसिएशन और कस्तूरबा गांधी संघ आदि भी स्थापित किए थे इस कार्यक्रम को प्रभावी बनाने के लिए। सामुदायिक विकास योजना इटावा अग्रगामी योजना से प्रेरित है, ठीक है। इसको सामुदायिक विकास कार्यक्रम के रूप में हम लोग पढ़ चुके हैं काफ़ी अच्छे से। इस कार्यक्रम के निर्माण में तीन अमेरिकी विशेषज्ञों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उनके नाम है डगलर, डगलस एसिमगर, चेस्टर और कार्ल टेलर। इनके नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। राष्ट्रीय प्रदर्शन योजना, ठीक है, आईकार द्वारा यह योजना उन्नीस सौ पैंसठ में शुरू की गई थी और विशेषज्ञों द्वारा लगभग लगभग एक एकड़ भूमि पर यह प्रदर्शन किया जाता था। वर्ष 2000-2001 से प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना के पांच घटकों यानी प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक स्वास्थ्य, ग्रामीण आवास, ग्रामीण पेयजल, पोषाहार में से ग्रामीण पेयजल को महत्वपूर्ण स्थान दिया गया था। निर्मल ग्राम पुरस्कार 2003 में शुरू किए गए थे। इसमें खुले में मलत्याग विहीन ग्राम पंचायतों को, ब्लॉकों को, जिलों को निर्मल ग्राम पुरस्कार दिया जाना शुरू हुआ था। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, ठीक है, इसकी इसकी शुरुआत तीन जून 2011 को। मुख्य उद्देश्य ग्रामीण गरीबों को सक्षम और प्रभावशाली संस्थागत मंच प्रदान कर उनकी आजीविका में निरंतर वृद्धि करना होता है, ठीक है। इसका काम होता है बेहतर और सरल तरीकों से पहुंच स्थापित करना और जो गरीब है उनकी पारिवारिक आय को बढ़ाना। विश्व बैंक द्वारा आर्थिक सहायता इसको मिलती है राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन को। फिर राष्ट्रीय आजीविका ग्रामीण एक्सप्रेस योजना, जिसको आगे कहा गया था, इसका उद्देश्य था सुदूर गांवों को ग्रामीण परिवहन व्यवस्था से कनेक्ट करना। अगस्त 2017 में शुरू की गई थी। उत्तर प्रदेश किसान पेंशन योजना, ठीक है, इसमें देख लेते हैं। इस पेंशन योजना में 60 वर्ष या उससे अधिक आयु वर्ग के ऐसे समस्त वृद्धजनों जिनकी आय ग्रामीण क्षेत्र में इतनी है छियालीस हज़ार अस्सी रुपये और शहरी क्षेत्रों में अगर छप्पन हज़ार चार सौ साठ है, इससे कम है मतलब, तो वो सभी पेंशन पाने के हकदार हैं। उत्तर प्रदेश के अगर निवासी हैं। बुजुर्ग किसान भी आते हैं इसमें और इसमें साठ वर्ष से अधिक आयु के वृद्धजनों को पाँच सौ रुपये प्रति माह की दर से चार त्रैमासिक किस्तों में पेंशन की राशि दी जाती है, ठीक है। किसान रथ योजना, इसमें किसान रथ नाम से ऐप को शुरू किया था उत्तर प्रदेश सरकार ने 17 अप्रैल 2020 को। ऐप के ज़रिए कृषि उपज के परिवहन के लिए कोरोना महामारी के दौरान किसानों की मदद की गई थी और देश भर में पाँच लाख ट्रकों और बीस हज़ार ट्रैक्टरों का अवसर प्रदान किया गया था। तो किसान रथ चलाया था कोविड के दौरान उत्तर प्रदेश ने। इसका निर्माण एनआईसी ने किया था। ये हम वैसे यूपी करंट में भी बता चुके हैं आपको पुराने में, इसमें बता दिया। उत्तर उत्तर प्रदेश में अंबेडकर ऊर्जा कृषि सुधार योजना वर्ष 2010 में शुरू की गई थी, ठीक है। विद्युत आपूर्ति के लिए शुरू की गई थी वर्ष 2010 में अंबेडकर ऊर्जा कृषि सुधार योजना। इससे पहले आई थी डॉक्टर अंबेडकर समग्र विकास योजना चौदह सितंबर 2007 को। मुख्य उद्देश्य उत्तर प्रदेश की ग्राम सभाओं का विकास करना था और इसमें पाँच वर्षों तक प्रदेश की ग्राम सभाओं में अवस्थापना सुविधाओं, जन सुविधाओं, रोज़गार पर कार्यक्रम, जन कल्याणकारी कार्यक्रम आदि विकसित करना उद्देश्य था। आम आदमी बीमा योजना ग्रामीण भूमिहीन परिवारों के लिए एक सामाजिक सुरक्षा योजना आई थी, ठीक है। इसमें भूमिहीन परिवार में जो कमाने वाला सदस्य है उसमें अगर आंशिक विकलांगता या फिर स्थायी विकलांगता आ जाती है या फिर किसी भी परिवार में कमाऊ सदस्य है, अगर उसके साथ ऐसा कुछ होता है तो उसके लिए बीमा कवर दिया जाता है। इसमें 2 अक्टूबर 2007 को सभी राज्यों में शुरू की गई थी। इस योजना का उद्देश्य मुख्यतः ग्रामीण भूमिहीन परिवार व को उसके मुखिया की मृत्यु के बाद आर्थिक सहायता पहुंचाना था। आम आदमी बीमा योजना और जनश्री बीमा योजना जो आई थी इसके विलय की अनुमति दी गई थी और इसी की विलय के बाद आम आदमी बीमा योजना जो चल रही थी और जनश्री बीमा योजना, इन दोनों को मिला दिया गया था। फिर आम आदमी बीमा योजना फिर एक जनवरी 2013 से फिर से शुरू की गई थी। आम आदमी बीमा योजना में क्या लाभ दिए जाते हैं? किसी सदस्य की मृत्यु होने पर बीमा की राशि तीस हज़ार जो कि नॉमिनी को दी जाती थी अगर प्राकृतिक मृत्यु होती थी, लेकिन अगर दुर्घटना से मृत्यु होती थी तो पिछहत्तर हज़ार मिलते थे। पूर्ण विकलांगता पर पिछहत्तर हज़ार रुपये मिलते थे। एक कान या एक किसी बॉडी पार्ट की क्षति होने पर सैंतीस हज़ार रुपये मिलते थे। ये सब प्रावधान थे। छात्रवृत्ति में लाभ मिलता था, फ्री में छात्रवृत्ति की एक अतिरिक्त लाभ मिलता था कि लाभार्थी के अधिकतम दो बच्चों के लिए नवीं से बारहवीं कक्षा तक की पढ़ाई जो है सौ रुपये, मतलब वहाँ पढ़ने वाले बच्चों को नौ से बारह पढ़ने वाले बच्चों को सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से एक जुलाई से एक जनवरी तक छात्रवृत्ति मिलती थी। आम आदमी बीमा योजना के लिए पात्रता क्या होती थी? एज लिमिट थी अट्ठारह से उनसठ और सदस्य परिवार का मुखिया होना चाहिए, बीपीएल परिवार का अकेले अकेला कमाऊ सदस्य होना चाहिए और भूमिहीन ग्रामीण होना चाहिए। प्रीमियम तीस हज़ार रुपये की सुरक्षा के लिए व्यक्ति को दो सौ रुपये साल में देना पड़ता था, जिसमें सामाजिक सुरक्षा निधि पचास परसेंट प्रीमियम सर, मतलब राज्य सरकार देती थी, ठीक है। मतलब दो सौ रुपये का प्रीमियम होता था, सौ व्यक्ति देता था, बीमित व्यक्ति, और सौ राज्य सरकार से आता था। और उत्तर प्रदेश आम आदमी बीमा योजना आया था, इसमें भी सेम प्रावधान थे, सेम एलिजिबिलिटी थी, बिल्कुल एक जैसा था। लाभ की राशि एक बार देख लेते हैं। लाभ की राशि भी बिल्कुल सेम है, बीमा, बीमा राशि जो है तीस हज़ार होती थी, ठीक है, तीन हज़ार लिखा हुआ, तीस हज़ार होती थी। एक्सीडेंट विकलांगता के मामले में नॉमिनी को पचहत्तर हज़ार मिलते थे, आंशिक विकलांगता के मामले में पॉलिसी धारक या नॉमिनी को सैंतीस हज़ार मिलते थे और दो बच्चों को साठ हज़ार तीन सौ रुपये प्रति बच्चे के हिसाब से छात्रवृत्ति दी जाती थी, नौ से बारह पढ़ने वालों को। इसका भुगतान छमाही रूप से प्रतिवर्ष एक जुलाई और एक जनवरी को होता था। हाँ तो इसमें छात्रवृत्ति थोड़ी सी ज़्यादा मिलती थी। एलिजिबिलिटी भी वही है लाभार्थी परिवार का मुखिया होना चाहिए, परिवार में केवल एक कमाई करने वाला सदस्य होना चाहिए वो। आदर्श नगर पंचायत योजना, उत्तर प्रदेश की सरकार ने बड़े नगर निकायों की तर्ज पर छोटे नगर निकायों में रहने वाले लोगों को मूलभूत सुविधाएँ मुहैया कराने के लिए 2018 में पंडित दीनदयाल उपाध्याय आदर्श नगर पंचायत योजना शुरू की थी और दस हज़ार की आबादी पर एक ग्राम के चयन करने का प्रावधान था इसमें। ग्राम पंचायत मुख्यालय वाले गाँव जिनकी जनसंख्या तीन हज़ार या फिर इससे अधिक हो उसको और वहाँ पर योजना के तहत आवेदन करने के लिए पात्र हैं और ग्राम के लोगों की मांग के अनुसार ही इसका जो है संचालन किया जाना था। आदर्श नगर पंचायत योजना वर्ष 2018 में आई थी। राज्य ग्रामीण पेयजल योजना वर्ष 2016-17 में राज्य ग्रामीण पेयजल योजना शुरू की गई थी। प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम वर्ष 2018 में लागू हुआ था। इसमें उत्तर प्रदेश के अल्पसंख्यक बाहुल्य जनपदों में विभिन्न कल्याणकारी योजनाएँ संचालित की जाती हैं। निराश्रित पेंशन योजना, इसमें सभी विधवा महिलाओं को निराश्रित पेंशन योजना के अंतर्गत प्रारंभिक चरण में रुपए पाँच सौ की आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने की योजना बनाई गई थी, ठीक है। और अंतर्गत महिला के पति का देहांत होने पर पुनर्विवाह करने पर दंपति को दिए जाने वाली पुरस्कार राशि ग्यारह से बढ़ाकर इक्यावन हज़ार रुपये किया गया। दहेज पीड़ित महिलाओं को प्रति माह एक सौ पच्चीस रुपये की आर्थिक सहायता को बढ़ाकर पाँच सौ किया गया था। ये सब उत्तर प्रदेश में चलने वाली स्कीम्स हैं, ठीक है। और महिलाओं को कानूनी सहायता के रूप में मिलने वाली ढाई हज़ार की राशि बढ़ाकर दस हज़ार रुपये कर दी गई थी। उत्तर प्रदेश में पेंशन योजनाएँ चलती हैं वृद्ध लोगों के लिए, विधवा के लिए और विकलांगों के लिए, ठीक है। एकीकृत पेंशन योजना पोर्टल है जो जैसा लाभार्थी है वो जाकर के उत्तर प्रदेश के इस पोर्टल में आवेदन कर सकता है। वृद्धावस्था में जो है साठ से उनहत्तर वर्ष के वृद्ध लोगों को चार सौ रुपये महीना मिला करती थी, अब पाँच सौ कर दिया है प्रेजेंट योगी गवर्नमेंट ने। जनवरी 2020 से उन्यासी वर्ष से ऊपर के वृद्ध को पाँच सौ मिलते थे पहले और उससे कम को चार सौ मिलते थे, लेकिन अब सभी को पाँच सौ मिलने लगे हैं, ठीक है। यूपी वृद्धावस्था पेंशन योजना के लिए मानदंड क्या है कि जो उत्तर प्रदेश में जिनका जन्म हुआ है वो जो यहीं रहने वाले वृद्ध हैं उन्हीं को मिलता है, बाहर के लोगों को नहीं देती उत्तर प्रदेश सरकार। इसमें हर हाल में आवेदक को प्रूव करना होगा कि उसकी आयु साठ पार है, ठीक है। गरीबी रेखा से नीचे आने वाले, चूंकि योजना का उद्देश्य है कि गरीब वरिष्ठ नागरिकों को सहायता प्रदान की जाएगी, इसलिए जिनका राज्य की बीपल बीपीएल सूची में नाम हो वो आवेदन कर सकते हैं, ठीक। आयु, आय सीमा के बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई, लेकिन जाहिर सी बात है कि पेंशन योजना की राशि इतनी कम है कि वही लोग आवेदन करेंगे जो बहुत ही कम आय वर्ग के हैं। बैंक में खाता होना आवश्यक है। विधवा पेंशन योजना में अठारह से साठ वर्ष की आयु की विधवा को मिलता है, ठीक है। और पति की मृत्यु के बाद आवेदिका में ने पुनर्वाह किया है तो उसका लाभ नहीं देती है सरकार ये, ठीक है। विधवा के बच्चे वयस्क नहीं है और यदि वयस्क हैं लेकिन माँ की देखभाल नहीं करते हैं तो विधवा पेंशन योजना मिलती है उत्तर प्रदेश में।
उत्तर प्रदेश विकलांग पेंशन योजना भी पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं और मुख्य मानदंड चालीस प्रतिशत विकलांगता है। इस योजना का पात्र होने पर आवेदक के पास शहर, जिला अस्पताल या योजना किसी भी संबंधित अधिकारी द्वारा सत्यापित चालीस प्रतिशत विकलांगता का प्रमाण पत्र होना जरूरी है, ठीक है। समाजवादी पेंशन योजना आई थी 2014-2015 में। अब इसको मुख्यमंत्री पेंशन योजना नाम कर दिया गया था और इसकी राशि भी पाँच सौ रुपये जो निर्धारित की गई थी पहले, उससे बढ़ा करके एक हज़ार कर दिया था, ठीक है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं, ठीक है। प्रधानमंत्री ग्राम समृद्धि योजना ये 2019 में केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई थी, फंडिंग वर्ल्ड बैंक द्वारा की जानी थी और इसमें बेसिकली गांव में रोजगार परक कार्यक्रम देने का काम शुरू किया गया था। अपना गांव अपना काम योजना शुरू की गई थी काफ़ी पहले, एक जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को, ठीक है। और कुछ ऐसे कुछ कार्यक्रम हैं जिसको आप देख सकते हैं, जैसे नई रोशनी कार्यक्रम महिला सशक्तिकरण संबंधित है, दिशा स्कीम जो है सूचना प्रौद्योगिकी परीक्षण संबंधित है, प्रधानमंत्री जनधन योजना फाइनेंशियल इंक्लूजन संबंधित है, ठीक है। स्वावलंबन योजना संबंधित है नई पेंशन प्रणाली से, एक रुपये में एक किलोग्राम चावल योजना शुरू की गई थी तमिलनाडु में। फिर संकल्प परियोजना जुड़ी है एच मापन, यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंट है, संकल्प इनिशिएटिव आया था अगस्त 2019 में, स्किल डेवलपमेंट से एसोसिएटेड है वो। फिर उसके बाद राष्ट्रीय बाल कोष की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उन्यासी में। रोशनी जो शब्द समाचार पत्रों में था 2013 में, जनजातीय युवकों के कौशल विकास प्रशिक्षण संबंधित था, ठीक है। इसके बाद है कि जुलाई 2013 में योजना आयोग द्वारा जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार सर्वाधिक गरीबी प्रतिशतता वाला राज्य छत्तीसगढ़ था, जहां पर गरीबी प्रतिशतता इतनी आंकी गई थी, ठीक है। बाकी गरीबी की अगर हम बात कर लें तो लेटेस्ट आयोग जो नीति आयोग का इंडेक्स आया है पॉवर्टी वाला, वो बहुत ज़रूरी आप प्रेफर करिएगा, आगे के लिए बहुत दिन तक वो काम आता रहेगा। नवंबर 2021 में जो आया है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, इसमें राज्यों को रैंक दी गई है।